अस्सलाम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Haq Mehar. जब से वकार ने आदिल और विरसा को एक साथ बातें करते घर में देखा, तब से वो विरसा से काफ़ी खफा हो जाता है कि काफ़ी महीने गुजर गए, उसने विरसा की शक्ल नहीं देखी, विरसा के पास नहीं आया, उसके घर में चक्कर नहीं लगाया। तो फिर इन्हीं मंथ्स में एमन की प्रेगनेंसी भी मेच्योर हो गई कि यहाँ तक एमन की डिलीवरी का वक्त आ गया। अब तो एमन हॉस्पिटल तक पहुँच गई। जब नाहिद को मालूम पड़ा तो जल्दी से हॉस्पिटल आ जाती है ये बताते हुए कि विरसा की तबीयत नहीं ठीक, इसलिए मुझे हॉस्पिटल जाना है उसे लेकर। अब ये वकार को तो लेकर नहीं आती, सिर्फ खुद ही आ गई। ऐसे ही एमन का बच्चा पैदा होता है जो कि विरसा अपनी गोद में लेती है। विरसा काफ़ी खुश है क्योंकि ये बच्चा विरसा को ही मिलने वाला है। विरसा खूब अच्छे से इसकी परवरिश करेगी। यहाँ पर फातिमा भी बहुत खुश है। नाहिद ने घर में कॉल करते हुए विरसा के बेटे की खुशखबरी सुना दी। तो यहाँ पर वकार जो बहुत खुश है लेकिन उदास भी है कि वो क्यों नहीं वहाँ पर जा पा रहा, क्या विरसा इतनी नाराज़ है उससे। तो यहाँ पर जूबी जूबी वकार को भड़काते हुए कहने लगी, तुम्हारा बेटा पैदा हुआ है, मुमानी चांद खुद चली गई, तुम्हें फ़ोन करके इतला दे दी, क्या तुम्हें वहाँ पर नहीं बुलाना चाहिए था, क्या तुम्हें वहाँ पर नहीं जाना चाहिए था? तो वकार कहने लगा, मुझे मालूम ही नहीं कि कौन से हॉस्पिटल में हैं वो लोग। ऐसे मुमानी जान के खिलाफ बेटे को खूब भड़काती है ये जूबी कि अब वकार को एहसास होने लगा कि उसे अपने बेटे के पास होना चाहिए। ऐसे ही वो अपनी माँ से फ़ोन पर बात करते हुए हॉस्पिटल पहुंच जाता है और उससे पहले नाहिद सारा सेटअप कर देती है कि एमन को बेड से उठाकर विरसा को लिटा देती है और फिर डॉक्टर को भी समझा देती है। अब यहाँ पर एमन दरवाजे के पीछे अपने भाई और भाभी की खुशी को देख रही है कि कैसे इस बच्चे के साथ वो खुश हैं। हो सकता है वो एक भी हो जाएं, क्योंकि वकार यहाँ पर अपने बच्चे को जब पहली बार गोद में लेता है तो बहुत खुश होता है कि विरसा की हर गलती, हर गुनाह माफ़ करने को तैयार है, जो कि वैसे उसने कभी किया ही नहीं। अब यहाँ पर कहने लगा, मैंने फैसला किया है कि तुम्हें और अपने बच्चे को अपने साथ घर ले जाऊंगा, अब मैं तुम्हें अकेले नहीं रहने दूंगा। उस घर में तुम्हारे लिए बच्चे के साथ अकेले रहना सेफ नहीं है। लेकिन यहाँ पर विरसा अपना फैसला सुनाती है, लेकिन मुझे उसी घर में ही वापस जाना है। ऐसे ही विरसा डिस्चार्ज होकर घर आ गई, अपने बच्चे के साथ घर आई। तो यहाँ पर वो आकर एमन से बात करते हुए कहने लगी, वकार मुझे अपने साथ ले जाना चाहते थे, लेकिन एमन मैं तब तक उनके साथ नहीं जाना चाहती जब तक वो मुझ पर यकीन ना कर लें, एतबार ना कर लें, जब तक अपने हर बात की माफ़ी ना मांग लें। वो माफ़ी मांग भी लें तो फिर मैं ख़ुद से सोचूंगी क्या मुझे उन्हें माफ़ करना भी चाहिए क्या नहीं, क्या उनकी माफ़ी सुनते हुए मुझे उस घर में जाना भी चाहिए या नहीं। ये फ़ैसला मेरा होगा।
एमन जानती है कि विरसा काफ़ी टूटी हुई है। एमन के भाई ने विरसा के साथ काफ़ी ज़्यादतियाँ की हैं, हर मोड़ पर दुख दिया है, इसलिए विरसा का ये सब कुछ कहना जायज़ है। दूसरी तरफ वकार जो कि एक बार अपने बच्चे को देख आया, उसको अपनी गोद में उठा लिया तो बार बार दिल चाहता है कि उसके पास जाए, उसे अपनी गोद में उठाए, उसकी तरफ बस देखता ही रहे, उससे प्यार जताए, क्योंकि वो उसका खून है, उसकी औलाद है। लेकिन यहाँ पर ज़ूबी जो वकार की ये तड़प देख रही है, जानती है कि वकार अब उससे दूर हो जाएगा, विरसा के करीब हो जाएगा, इसलिए वो वकार का ध्यान कहीं और ही लगा देती है। तुम जिसे अपना बच्चा मानते हो, हो सकता है वो तुम्हारा ना भी हो, हो सकता है किसी और का हो, क्योंकि विरसा बद किरदार है, ये हम सभी जानते हैं।
क्यों?
अब तो यहाँ पर वकार के दिल में भी शक आ गया कि ज़ूबी बिल्कुल ठीक कह रही है, क्या पता वो बच्चा उसका है या फिर आदिल का है या किसी और का, वो क्या जाने।
होप।
सो यहाँ पर वकार विरसा से फरमाइश करेगा, बल्कि उसे हुक्मन कहेगा कि वो तभी इस बच्चे को अपना नाम देगा अगर इसका डीएनए करवाया जाए। डीएनए टेस्ट के बाद ही उसे रियलाइज़ होगा कि वाकई ये बच्चा उसका है, तभी उसे श्योरिटी मिलेगी। लेकिन विरसा जानती है कि ये बच्चा वकार का नहीं, ना ही विरसा का, बल्कि ये तो एमन का बच्चा है, फिर डीएनए टेस्ट क्यों करवाएगी। इसलिए विरसा यहाँ पर अटक जाएगी कि नहीं, मैं ये डीएनए नहीं करवाऊंगी। और यहाँ पर नाहिद भी विरसा का साथ देगी, क्योंकि वो जानती है कि अगर डीएनए हो गया तो एमन की हकीकत खुल जाएगी, उसके गुनाहों पर से पर्दा उठ जाएगा और माँ होने के नाते वो अपनी बेटी का साथ ज़रूर देगी।